फोर्ड एंडेवर जो गाड़ी कैसरे लोग का ड्रीम है कैसरे लोग का बहुत सरा इमोसंस जुड़ा हुआ है इस गाड़ी के साथ में लेकिन फोर्ड इंडिया छोड़ने के बाद ये जो सरा इमोसंस है ये धीरी-धीरे खतम होने लगा था लेकिन गाईज आप 2024 में Ford क्या इंडिया में फिर से वापस आ रहा है अपना King Endeavor के साथ में क्या Ford इंडिया में फिर से अपना Mustang को लॉंच करेगा क्या Ford इंडिया में फिर से अपना नेया नेया गाड़ियां लॉंच करेगा वो भी खड़ा हुआ है। गाड़ी को सीवीव उनिट के थ्रू सेल करेगा मतलब कॉंप्लिट बिल्ड अप यूनिट और इसलिए इस गाड़ी का इंडिया में प्राइस होगा नुजरेशन इंडेवर का वो लगवक 55-60 लाक्स के आसपास हो सकता है एक शोरूम और यह गाड़ी इंडिया में लाउंच और तीस्वा इंजिन है 2.3 लिटर का इको बूश टर्वो पेट्रोल इंजिन जिसके साथ आपको 6-speed और इंडिया में देखने को मिलेगा नेक्स्ट जो मेन गाड़ी है वो है फोड रैप्टर जिस गाड़ी को फिलाल कल ही इंडिया में देखा गया है पहली बार ट्रक के उपर में इस गाड़ी का अभी तक कोई भी पेटेंट बगरा इंडिया में रेइस्टर नहीं हुआ है लेकिन यह गाड़ी इंटरनेशनल मार्केट पर एक बहुत ही ज्यादा पॉपुलर गाड़ी है और इंडिया में अभी तक यह गाड़ी नहीं मिलता था तो अब होगा लगवग 50 to 55 लाक्स के असपास हो सकता है और यह गाड़ी लॉंच होने के बाद इंडिया में डायेट कॉंपिटिशन देगा टोयोटा हाइलक्स को इसके लबाब फोर्ड रैप्टर के साथ में आपको इंडिया में 4x4 और 4x2 का भी अप्सन देखने को मिल जाएगा नेक्स्ट जो में गाड़ी आता है वो है फोर्ड मस्टंग मैक ए फोर्ड मस्टंग जो है वो इंडिया में फोर्ड का एक बहुत ज्यादा आइकोनिक गाड़ी था और गाईज अब साथ से फोर्ड इंडिया में अपना जो मस्टंग का मैक ए फरसन है मतलब उही फरसन है उ और एक दूसरा गाड़ी का भी ट्रेडमार्क को रेजिस्टर किया गया है, एंडेवर और मस्टांग मैकी के साथ में, जो किया फोट का एक मिड साइज SUV, लेकिन इस गाड़ी का जो फिलाल कोई भी नाम बगेरा ट्रेडमार्क में नहीं लिखा गया है, इतना क्लियर हो सकते ह हैं हम लोग इस गाड़ी का एक छोटा सा स्पाइस और टाइक पर भी आप लोग देख सकते हैं कि कैसा होगा यह गाड़ी का फ्रॉंट प्रोफाइल और यह जो मीर्साइज इस वी होगा यह क्रेटा और सेल्टॉस का सेग्मेंट का ही होगा तो बस अभी तक इतना ही करके बताना आपको यह वीडियो का ऐसा लगा और वीडियो को शेर करना बिल्कुल ना भूलना और अगर आप हमरे चैनल पर नहया है तो अभी का भी हमारे चैनल को सब्स्राइब करके उसे विलाकान को दबादेना क्योंकि आटोविल से लेटेट ऐसे ही बहुत सारा इंफ चैनल पर ही मिलता रहेगा जय हिंद जय भारत